तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक fake Phonepe एप्लीकेशन के बारे में। और दोस्तों ये वाला जो एप्लीकेशन आप जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो, इसमें क्या रहेगा कि आपको यहाँ पे जो हिस्ट्री है, ट्रांजैक्शन हिस्ट्री, वो भी यहाँ पर देखने के लिए मिल जाती है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर क्या है कि आप अपना बैंक का जो बैलेंस है वो भी चेक कर सकते हो। यहाँ पर आपको मैं दिखा देता हूँ, यहाँ पे अभी लोडिंग चल रहा, कोई भी अगर मैं पिन डालता हूँ और यहाँ पे टिक पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर आप दोस्तों देखोगे कि यहाँ पर भी बैलेंस आ जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे बैलेंस भी शो कर रहा है, ठीक है। अब दोस्तों क्या है, इस एप्लीकेशन के जरिए आप क्या यहाँ पर क्यू आर कोड स्कैन करके भी पेमेंट कर सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पर क्यू आर कोड वाले पे हम क्लिक करते हैं स्कैनिंग पे, और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर मेरे पास एक ये फ़ोन है, इसका जो यहाँ पर क्यू आर कोड है वो यहाँ पर मैं स्कैन करता हूँ, ठीक है। यहाँ पर जैसे कि आप देखते हो मेरे पास क्यू आर कोड का फ़ोटो पड़ा है। यहाँ पर जैसे ही मैंने इसको स्कैन किया दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हो नाम आ जाएगा उस बंदे का जो भी होगा रियल वाला, ठीक है, वो नाम आएगा यहाँ पे। उसके बाद कुछ भी अमाउंट डाल दीजिए कुछ इस तरीके से, आप जैसे कि देख सकते हो कि मैंने इसमें काफ़ी सारे जो है डिजिट डाल दिए। अब उसके बाद इसको जब यहाँ पर मैं टिक करता हूँ और प्रोसीड टू पे पे क्लिक करता हूँ, फिर यहाँ पर पे पे मैं जैसे क्लिक करता हूँ दोस्तों, तो यहाँ पर आप देखोगे आपसे फिर से पिन मांगता है, मैं कुछ भी डाल दिया हूँ पिन, ठीक है। फिर टिक पे क्लिक किया, ठीक, जैसे मैंने टिक पे दोस्तों क्लिक किया, यहाँ पर आप जैसे कि देख सकते हो पेमेंट सक्सेसफुल दिखा रहा है और यहाँ पर जो है कि पेमेंट हो चुका है। अब दोस्तों ये स्क्रीनशॉट आप ले सकते हो, प्रैंक कर सकते हो अपने दोस्तों के साथ। बाकी दोस्तों इसका गलत इस्तेमाल मत कीजिएगा, अगर गलत इस्तेमाल करते हो और अगर पकड़े जाते हो उसमें मेरी और मेरे चैनल की कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। आप अपने रिस्क पर ही इस एप्लीकेशन का यूज करिएगा। बाकी इसे आप प्रैंक करने के लिए यूज कर सकते हो अपने फ्रेंड्स के साथ। और ये वीडियो सिर्फ मनोरंजन के लिए बनाया जा रहा है, ना कि इसका गलत इस्तेमाल करने के लिए। अब आपको यहाँ पर व्यू डिटेल पे क्लिक करना, जैसे व्यू डिटेल पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर अमाउंट दिख जाएगा कितना आपने भेजा है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर नाम दिख जाएगा, जो बैंकिंग का नेम होगा वो दिखेगा। और बाकी जैसे कि हमारे ओरिजिनल फ़ोन पे में होता है बिल्कुल सेम उसी तरीके का ये स्क्रीनशॉट यहाँ पर बन के रेडी हो जाता है। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप यहाँ पर जो है कि बहुत ही आसान तरीके से बिल्कुल आप fake Phonepe एप्लीकेशन से कुछ इस तरीके से फेक पेमेंट कर सकते हो।